भारत में बहुत से लोग माइग्रेट करते हैं, छोटे शहरों से बड़े शहर जाते हैं। क्या होता है कि अगर हम छोटे शहरों की बात करें तो वहाँ पे उतनी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं रहती है। इस वजह से जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए बहुत से लोग माइग्रेट करते हैं, छोटे शहर से बड़े शहर जाते हैं। पर क्या होता है, जब हम बड़े शहर चले जाते हैं और जिस शहर से हम आए होते हैं, जब वहाँ पे elections होते हैं, जब हमारे राज्य में या हमारे शहर में elections होते हैं, तो हम वहाँ पे फिजिकली जाके वोट नहीं कर पाते, क्योंकि क्या रहता है कि जिस स्टेट में elections है वहाँ तो छुट्टी रहेगी, पर हम जहाँ माइग्रेट करके जिस शहर में हम जॉब कर रहे हैं शायद वहाँ पे छुट्टी ना हो, तो इस वजह से हम फिजिकली आके वोट नहीं दे पाते, जिसका असर ये होता है कि जो Voting नंबर्स होते हैं वो कम हो जाते हैं, state elections में नहीं, इवन इन आपके जनरल elections में भी। तो इसको सॉल्व करने के लिए, यानी कि किस तरीके से माइग्रेंट्स वोट कर सकते हैं भले ही वो उस वक्त उस शहर में या उस राज्य में प्रेजेंट ना हो, इसको रिजॉल्व करने के लिए election commission of India ने एक प्रपोजल जो है वो रखा है। क्या है वो प्रपोजल, आज समझने की कोशिश करेंगे। Hello everyone, this is Rishabh Singh and I welcome you all on StudyIQ Pieces platform. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि भारत जहां पे लोगों की आंखों में सपने रहते हैं और उस सपने को पूरा करने के लिए लोग छोटे शहरों से बड़े शहर की तरफ जाते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है बड़े शहरों में अपॉर्चुनिटीज रहती है। पर क्या होता है कि जब हम भी बड़े शहर पहुंच जाते हैं, ठीक है, हम जब बड़े शहर में आज चले जाते हैं, सिक्योर कर लेते हैं अपनी जॉब, पर जिस राज्य से जिस शहर से हम आए होते हैं, जब वहां पे elections होते हैं तो हम वोट नहीं कर पाते हैं। तो इसी को रिजॉल्व करने के लिए, माइग्रेंट वोट को सिक्योर करने के लिए election commission of India ने रिमोट Voting मशीन का प्रपोजल जो है, रिमोट Voting मशीन का जो प्रपोजल है वो रखा है, जो कि अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगा मिलियंस ऑफ migrant workers को कि वो भले ही उस वक्त अपने शहर में ना हो, पर वो जिस शहर में भी हो वो अपना वोट डाल सकते हैं, उनका वोट जो है वो काउंट हो सकता है। इस प्रपोजल को रखा है election commission of India ने। इसी चीज पे आज हम डिस्कस करेंगे कि क्यों इस चीज की, ठीक है, जो election commission of India का जो प्रपोजल है रिमोट Voting मशीन की, क्यों इसकी नीड है और किस तरीके से अगर ये सक्सेसफुली इंप्लीमेंट हो जाएगा तो किस तरीके से जो टर्नआउट होता है, ठीक है, जो Voting टर्नआउट होता है वो और ज्यादा ड्रास्टिकली बढ़ सकता है। क्योंकि अगर हम बात करें जैसे जैसे समय आगे बढ़ रहा है, जैसे जैसे समय आगे बढ़ रहा है, Voting टर्नआउट, ठीक है, जो Voting के नंबर्स है वो भी बढ़ रहे हैं। बहुत से लोग अब अवेयर हो गए हैं, ठीक है, एजुकेशन का जो पेनिट्रेशन है वो बढ़ चुका है, तो इस वजह से काफी ज्यादा लोग जो है वो अपने घरों से बाहर निकल के वोट देने आते हैं। पहले क्या होता था, बहुत पहले अगर हम चले जाएं तो बहुत से लोग वोट देने ही नहीं जाते थे, पर जैसे जैसे अवेयरनेस बढ़ी, जैसे जैसे एजुकेशन की रीच बढ़ी, वैसे वैसे जो Voting का दर्जा है, ठीक है, जो Voting के नंबर्स है वो भी बढ़े हैं। पर अगर ये जो माइग्रेंट वोट्स को भी काउंट करना शुरू कर दिया जाएगा तो ये जो Voting का परसेंटेज है वो ड्रास्टिकली इंप्रूव हुआ जा सकता है या इंप्रूव किया जा सकता है। इस वजह से ये प्रपोजल जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो अगर आपसे पूछा जाए कि क्या ये जो रिमोट Voting मशीन है, ठीक है, जो रिमोट Voting मशीन का जो प्रपोजल है, क्या वो अभी इंप्लीमेंट हो गया है? तो अभी ये इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, ठीक है, अभी ये इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। बहुत टाइम से ये चर्चा में है, ठीक है, बहुत टाइम से ये चर्चा में है, पर ये अभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। एक और क्वेश्चन अगर आपसे पूछ लिया जाएगा, क्या एनआरआईज, ठीक है, क्या एनआरआईज को, ठीक है, क्या एनआरआईज को वोट देने थ्रू रिमोट Voting मशीन क्या अलाउड है? ये भी इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। अगर कोई भी एनआरआई, ठीक है, कोई भी एनआरआई अगर उसको वोट देना है भारत के elections में या भारत के किसी भी राज्य के इलेक्शन में, उनको फिजिकली आना होगा। रिमोट Voting की फैसिलिटी अभी ना तो migrant workers के पास है, ना ही आपका एनआरआईज के पास है। अगर ये स्टेटमेंट आ गया एज it is आपसे प्रीलिम्स में, तो ये मत कह देना, ये मत समझ लेना कि स्टेटमेंट सही है। अभी इस पे चर्चाएं हो रही हैं, ठीक है, चर्चाएं हो रही हैं, पर यह अभी पूरी तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। तो अगर हम migrant workers की बात करें, ठीक है, migrant workers across India are often apprehensive about registering themselves as voters in any other state apart from their own state। क्या होता है कि हम जिस शहर से माइग्रेट करके, ठीक है, बड़े शहर में जाते हैं, तो बहुत से लोग, जितने migrant workers जहां पे जब वो शिफ्ट होते हैं बड़े शहर में, तो बहुत से लोग एप्रीहेंड होते हैं अपना वोटर आईडी कार्ड, अपना वोटर आईडी उसी नए शहर में बनाने के लिए। क्या होता है कि जिस शहर से हम आए रहते हैं, हमारी जो आईडी बनी रहती है, चाहे वोटर आईडी कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, बहुत से लोग उसको चेंज नहीं कराते हैं, ठीक है, उसको वहीं रहने देते हैं जो उनका होम स्टेट है, उनका जो होम स्टेट है। तो इस वजह से क्या होता है, इस वजह से क्या होता है कि जो माइग्रेंट वर्कर है, ठीक है, जो माइग्रेंट वर्कर है, जो जॉब की तलाश में अपने शहर से, अपने राज्य को छोड़ के किसी और राज्य में गया है, जब यहां पे elections होते हैं तो वो आके वोट नहीं दे पाता है। और आपने बहुत कम ही ये सुना होगा कि बहुत से लोग वोट देने, स्पेशली सिर्फ वोट देने जा रहे हैं अपने शहर या अपने स्टेट में, बहुत से लोग करते हैं, पर ये जो नंबर है वोट देने का ये थोड़ा सा कम है। तो इस नंबर को बढ़ाने के लिए आपका रिमोट Voting मशीन्स की प्रपोजल जो साइन किया गया। अब इसमें होगा क्या, इसमें ये होगा कि सपोज करो मैं यूपी का हूं, सपोज करो मैं यूपी का हूं, ठीक है, सपोज करो मैं यूपी का हूं, मेरा होम टाउन है यूपी, ठीक है, और मैं रिसाइड कर रहा हूं गुड़गांव में, हरियाणा में, ठीक है, मैं रिसाइड कर रहा हूं गुड़गांव में। अब यूपी के elections हैं, यूपी के elections हैं, ठीक है, यूपी में elections हैं, यूपी में मेरा डिस्ट्रिक्ट है, मेरा जो शहर है वो प्रयागराज है, ठीक है, वो प्रयागराज है, यहाँ पे Voting है, यहाँ पे Voting है, पर अब मैं तो गुड़गांव में हूं, अब मैं कैसे वोट दूंगा? तो ये रिमोट Voting मशीन्स के थ्रू क्या होगा कि गुड़गांव में ही कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसी, ठीक है, कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसी अलॉट कर दी जाएगी जहां पे जाके मैं वोट कर सकता हूं अपने होम स्टेट के लिए, जहां पे जाके मैं वोट कर सकता हूं अपने होम स्टेट के लिए। तो इसका फायदा क्या होगा? इसका फायदा ये होगा कि मुझे यहाँ पे फिजिकली प्रेजेंट नहीं होना पड़ेगा। मैं अपने शहर से ही, चाहे मैं गुड़गांव में रह रहा हूँ, मुंबई में रह रहा हूँ, कहीं भी मैं जिस बड़े शहर में रह रहा हूँ, मैं वहीं पे अपना वोट जो है वो मैं दे सकता हूँ। तो इससे क्या होगा, मेरा जो वोट है वो भी काउंट हो जाएगा। अगर मेरे पास ये सुविधा नहीं रहती तो मैं शायद वोट नहीं दे पाता, या मुझे ट्रैवल करके आना पड़ता, शायद मुझे छुट्टी नहीं मिलती तो मैं वोट नहीं दे पाता। पर अगर मेरे पास सुविधा है कि मैं थ्रू रिमोट Voting मशीन्स जहां मैं रिसाइड कर रहा हूं वहीं पे अपने होम स्टेट के लिए वोट कर सकता हूं, तो ये जो नंबर होगा Voting परसेंटेज में वो ड्रास्टिकली रिड्यूस हो जाएगा। क्योंकि अगर ये सुविधा नहीं रहती तो मेरा वोट काउंट नहीं होता, मेरा वोट काउंट नहीं होता। पर अब मेरे पास ये सुविधा है तो मेरा वोट भी काउंट होगा, ठीक है, मेरा वोट भी काउंट होगा और Voting परसेंटेज भी बढ़ जाएगा। तो ये होता है रिमोट Voting मशीन्स की वर्किंग। ये होती है कि आप किसी भी शहर में रह रहे हैं, अगर आपका होम स्टेट में elections हैं तो आपको वहां पे कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसी डिसाइड कर दी जाएगी जहां पे आपको वोट देना है, और आप वहां पे जाके अपने होम स्टेट्स में वोट दे सकते हैं। तो इस तरीके से जितने भी migrant workers अक्रॉस इंडिया फैले हुए हैं, किसी भी होम स्टेट से हैं, ठीक है, किसी भी होम स्टेट से, इवन जनरल elections, क्या होता है कि जनरल elections में अगर सपोज करो मैं अपने होम स्टेट में नहीं हूं, क्योंकि मेरा वोटर आईडी कार्ड शायद मेरे होम स्टेट के बेसिस पे बना है, मेरे होम स्टेट के एड्रेस पे ही बना है, तो अगर पार्लियामेंट के elections हैं उसमें भी मैं जिस स्टेट, जिस राज्य में या जिस शहर में रह रहा हूं, मैं वहां पे अपने होम स्टेट पे अपने होम स्टेट के लिए वोट कर सकता हूं जब भी पार्लियामेंट के elections मेरे होम स्टेट या मेरे होम राज्य में होंगे। तो state elections में भी मेरे वोट काउंट हो जाएंगे। जितने भी migrant workers अक्रॉस इंडिया हैं उनके स्टेट अपने अपने होम स्टेट के elections में भी वोट काउंट होंगे, और साथ ही साथ जब पार्लियामेंट के elections होगा तो भी उनके वोट काउंट हो जाएंगे। तो ये जो मिलियंस ऑफ migrant workers के वोट जो सिक्योर नहीं हो पाते, ऐसा नहीं कि migrant workers की अगर हम संख्या की बात करें भाई, अगर हम migrant workers की संख्या की बात करें तो ये कोई हजारों लाखों में नहीं है, इनका जो नंबर है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है, इनका जो नंबर है वो ठीक ठाक अमाउंट है। इस वजह से हम मिलियंस ऑफ वोट को सिक्योर कर सकते हैं। हम मिलियंस ऑफ वोट जो हर इलेक्शन में शायद वेस्ट हो जाते हैं क्योंकि हम करते नहीं, इसका यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता है, इन सभी मिलियंस ऑफ migrant workers का वोट जो है वो सिक्योर किया जा सकता है। सो इस वजह से ये एक इंपॉर्टेंट प्रपोजल है। हालांकि ये प्रपोजल है अभी, ये अभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। तो अगर मैं आपको बात बताऊं कि किस तरीके से इतनी अवेयरनेस है, जैसे मैंने आपको बताया कि पहले अगर हम कंपेयर करें तो उतने ज़्यादा लोग बाहर से, घर से बाहर निकल के वोट नहीं देते थे, पर जैसे जैसे अवेयरनेस बढ़ी, जैसे जैसे इनिशिएटिव बढ़े, जैसे जैसे एजुकेशन की रीच बढ़ी, लोग वोट देना, अपने घर से बाहर निकल के वोट देने के लिए आने लगे। पर अगर हम लास्ट elections की बात करें तो Voting टर्नआउट कितना था? Voting टर्नआउट आपका 67.4% था, 67.4% था, यानी कि 3 वोटर्स में, ठीक है, यानी कि 3 वोटर में अगर कोई 3 व्यक्ति वोट दे रहे हैं तो उसमें एक व्यक्ति वोट नहीं दे रहा है, 67.4%। अगर सपोज करो यही अगर जो रिमोट Voting मशीन, ठीक है, अगर इसमें आपका migrant workers का, इसमें अगर migrant workers का भी वोट काउंट कर लिया जाए थ्रू आपका रिमोट Voting मशीन्स, तो ये परसेंटेज जो 67.4% है, जो कि elections, लास्ट elections की बात कर रहा हूं, 2019 में जो elections हुए थे, वो नंबर किस तरह से बढ़ सकता है। और ये जो 67.4% है जो 2019 में हुआ था, ये कंपैरेटिवली और इलेक्शन जो पार्लियामेंट elections हुए 2014 में जो हुए, जो 9 में हुए, 4 में हुए, उनके कंपेयर में ये ज्यादा है, उनके कंपेयर में ये जो परसेंटेज है ये कंपैरेटिवली बेटर है। तो इस वजह से अगर migrant workers के वोट को सिक्योर कर लिया जाएगा तो ये परसेंटेज कितना ज्यादा ड्रास्टिकली बढ़ सकता है। और अगर हम सेंसस की बात करें, 2011 के सेंसस की बात करें तो 45.36 करोड़ इंडियंस, यानी कि 37% इंडिया जो है, 37% इंडियंस जो है वहां पे माइग्रेंट स्टे कर रहे हैं। तो 45.36 करोड़ ये आपका बैक इन 2011 है, ठीक है, बैक इन 2011 का डेटा है। आप सोचो अभी लास्ट सेंसस कंडक्ट नहीं हुआ है, कंक्लूडेड है पर अभी शेड्यूल्ड है पर कंडक्ट नहीं हुआ है। जब नेक्स्ट सेंसस होगा तो ये नंबर आपके ड्रास्टिकली बढ़ने की उम्मीद है, ये नंबर आपका ड्रास्टिकली बढ़ने की उम्मीद है। तो इस वजह से माइग्रेंट्स का नंबर बढ़ रहा है, माइग्रेंट्स का नंबर बढ़ रहा है, पर ड्यू टू कंस्ट्रेंट्स ये वोट नहीं दे पा रहे हैं, चाहे जनरल असेंबली elections हो चाहे आपका state election हो। तो इसी वजह से इन मिलियंस, ठीक है, मिलियंस ऑफ migrant workers के वोट को सिक्योर करने के लिए election commission of India ने रिमोट Voting मशीन का, ठीक है, ये प्रावधान जो है वो पेश किया है। और अगर ये प्रॉपरली इंप्लीमेंट होगा तो ये एक बहुत अच्छी चीज होगी। migrant workers जो है अपने वोट को, वो अपना वोट काउंट कर सकते हैं। और ये जो ड्रास्टिक नंबर है, ये जो नंबर है 67.4%, ये शायद 90 और मे बी 90% के भी ऊपर जा सकता है। तो उम्मीद यही है कि ये प्रावधान जो है ये इंप्लीमेंट हो और ये पास हो और ये सक्सेसफुली इंप्लीमेंट हो। और आपसे मैं आखिरी में पूछूंगा कि आप जो अभी वीडियो, जितने लोग भी वीडियो देख रहे हैं, कितने ऐसे लोग हैं जो अपने होम स्टेट या होम जो आपका शहर है आप उसको छोड़ के किसी और शहर में हैं, और जब elections होते हैं आपके स्टेट में तो क्या आप वोट दे पाते हैं या नहीं? अपनी राय जो है वो कमेंट में जरूर बताइएगा। जेन्युइनली मैं जानना चाहूंगा कि आपकी क्या राय है और आप इसके फेवर में, यानी कि रिमोट Voting मशीन के फेवर में हैं या नहीं, ये भी जरूर से बताइएगा और किस तरीके से ये चेंजेस ला सकता है। तो ये पूरी इंफॉर्मेशन तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। ये आपका मेंस के लिए, गवर्नेंस के लिए ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। तो उम्मीद करता हूं आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। अगर कोई डाउट होगा तो आप अपने डाउट जो है वो कमेंट में पिन डाउन कर सकते हो। सेशन को ऑन करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन दूंगा कि अगर आप स्टेट पीएससी, चाहे उत्तर प्रदेश, चाहे बिहार, हरियाणा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, इनमें से किसी भी राज्य के स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो StudyIQ ने अपने स्मार्ट कोर्सेज लॉन्च कर दिए हैं फॉर 2023 एंड 2024। आप इन स्मार्ट कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो। प्राइस प्राइस है आपका 9,999, पर अगर आप मेरा कोड इंडक्ट कर दोगे, जब मेरा कोड जो है वो इंडक्ट करोगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा और आपका डिस्काउंटेड प्राइस हो जाएगा 4999। तो गलती से ये प्राइस मत पे कर देना, मेरा कोड लगाओगे तो you will be able to purchase your PSC smart course on a discounted price and that is 4999। तो ये छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको देनी थी। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।